आज मैं आपको पंच तंत की एक और नए कहानी सुनाऊंगी जिसका नाम है पूतिया पेड़ किसी जंगल में सभी जानवर मिल जुल कर रहते थे उसी जंगल में एक बहुत खना पेड़ भी था सभी जानवर उस पेड़ से दूर ही रहते थे क्यूंकि उन सब का मानना था कि उस पेड़ पर भूत रहता है एक दिन जंगल में भालू आया और वे रहने के लिए जगा डूरने लगा मैं इस जंगल में तो आ गया मगर अपनी गुफा कहा बनाऊं तब ही भालू को वो भूतिय पेड़ दिखता है यह जगा थोड़ी डरावनी रखती है पर यहां शान्ती बहुत है मुझे अपनी गुफा यही बनानी चाहिए भालू उस पेड़ के नीचे पहुचता ही है कि तब ही वहां बंदर और हाथी आ जाते है और भालू को वहां अकेला देखकर बंदर बोलता है अरे भालू भाई तुम यहां अकेले क्या कर रहे हो मैं यहां रहने के लिए गुफा बना रहा हूँ भालू भाई तुम यहां अपनी गुफा नहीं बना सकते यह जगे सुरक्षित नहीं है सुरक्षित नहीं है? तुम कहना क्या चाते हो? हाथी भाई ठीक बोड़ रहे हैं इस पेड़ पर तो भूत रहता है तुम मेरे घर के नीचे अपनी गुफा बना लो वहाँ तुमें कोई परिशानी नहीं होगी अगर यह सच है तो मैं अपनी गुफा बंदर भाई के घर के नीचे ही बनाऊँगा तीनों महां से चले जाते हैं भालू अपनी गुफा ठीक उसी पेड़ के नीचे बनाता है जिस पेड़ पर बंदर रहता था भालू निश्चिंद होकर वहाँ रहने लगता है पेड़ पर भूत रहता है तो वह मुझे इतने दिन से दिखाई क्यूं नहीं दिया मुझे लगता है यहां जरूर कुछ गड़बड है भालू के ऐसा कहते ही पेड़ के ऊपर से आवाज आती है तुम यहां आ तो गए हो लेकिन जा नहीं पाओगे मैं तुम्हें खा जाओंगा कौन है यहां मैं इस पेड़ पर रहने वाला भूत हूँ भालू डर कर वहां से भाग जाता है भूत भूत भागो भागो अपनी गुफा में पहुँचकर भालू बंदर को बुलाता है अरे भाई क्या हुआ क्यों चिला रहे हो मंदर भाई मैंने अभी भूत देखा वही उस पेड़ की नीचे क्या भूत मैंने तुम्हें वहां अकेले जाने से मना किया था तुम अभी इस जंगल में नए हो और वह भूत खतरनाक है उसने पहले भी कई जानवरों को नुकसान पहुंचाया है मुझे तुम्हारी बात मान लेनी चाहिए थी आज के बाद मैं कभी भी वहां अकेला नहीं जाऊंगा भालू अब उस पेड़ के पास कभी अकेला नहीं जाता था एक दिन भालू को जंगल में एक गोरिला दिखता है लगता है ये गोरिला जंगल में नया आया है वरना आज से पहले तो मैंने इसे कभी नहीं देखा भालू उसके पीछे चल पड़ता है कुछ दूर जाने के बाद भालू देखता है कि गोरिला उसी पेड़ पर चड़ जाता है जिस पेड़ पर भूत रहता है ये देखकर भालू बंदर के पास जाता है बंदर भाई, मैंने अभी अभी ये गोरिले को भूत वाले पेड़ पर चड़ते हुए देखा शायद वह इस जंगल में नया है पर गोरीला को तो उसकी दुष्टता के कारण काफी समय पहले इस जंगल से निकाल दिया गया था तो फिर वो जंगल में क्या कर रहा है और उस भूत बाले पेड़ पर क्यों चड़ गया क्या वो नहीं जानता कि उस पेड़ पर भूत रहता है बंदर सोच में पढ़ जाता है वे समझ जाता है कि पेड़ के भूत के पीछे कोई गहरा रास चुपा है बंदर रात को भूतिया पेड़ के पास ही एक पेड़ पर चड़कर छुपकर चिलाता है अरे वाँ पौत दिनों के बाद किसी गोरीले की कुश्बू आ रही है आज तो पेड़ भर कर खाऊंगा और यह गोरीला तुम मुझे देख भी नहीं सकता क्योंकि मैं तो भूत हूँ गोरीला यह सब सुनकर डर जाता है वैं सभी जंगल की जानवरों को इकठा करता है फिर वैं उन्हें सारी बात बताता है बंदर अभी भी उसी तरह से चिला रहा होता है आज तो मैं गोरीले का मास खाकर ही पेट भरूँगा पर भूत तो इस पेड़ पर रहता था तेरा वाज उस पेड़ से कैसे आ रही है माहराज पेड़ पर कोई भूत नहीं रहता आपने मुझे जंगल से निकाल दिया था इसलिए मैं इस पेड़ पर आप सबसे छुपकर रहता था सबी ही जानमरों को मैंने ही भूत बनकर डराया था जिससे कोई मुझे देख ना सके लेकिन अब यहां सचमुच का भूत आ गया है ये सब सुनते ही बंदन नीचे आता है और सब को बताता है यहां कोई भूत भूत नहीं रहता पेड़ पर रहने वाले भूत का सच सामने लाने के लिए ही मैं भूत बनकर इसे डरा रहा था ठीक वैसे ही जैसे इसने हम सब को डराया था गोरिले का जूत पकड़ा जाता है और उसे जंगल से बाहर निकाल दिया जाता है इस तरहां सभी जानवरों को भूतिया पेड़ से छुटकारा मिल जाता है और वैस अब खुशी से बिना डरे जंगल में रहने लगते हैं तो बच्चों इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें डर का सामना पहादुरी से करना चाहिए